Welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम बात करेंगे कि कॉमर्स के practice set की। तो स्टार्ट करते हैं। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर बताइएगा। देखिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है, sacrificing ratio is used at a time of. अब जो सेक्रीफाइसिंग रेशियो है वो कब यूज़ किया जाता है? एडमिशन के टाइम पर, रिटायरमेंट के टाइम पर, डेथ के टाइम पर या फिर फर्म का डिसोल्यूशन होगा तब? बताइए। सेक्रीफाइसिंग रेशियो कब आप कैलकुलेट करेंगे? देखिए सेक्रीफाइसिंग का मतलब क्या होता है, आप अपना शेयर किसी और को दे रहे हैं। तो रिटायरमेंट में तो आप किसी को नहीं दे रहे, वो अपना शेयर लेके जाएगा, डेथ में भी वो अपना शेयर लेके जाएगा और डिसोल्यूशन ऑफ फर्म में भी जो पार्टनर्स है अपना अपना शेयर लेंगे। आप अपना शेयर कब दोगे? जब कोई नया पार्टनर आएगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। I hope clear है क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए, on dissolution all assets are transferred to realisation account at book value, market value, cost और market value, whichever is less और नन ऑफ the above. बताइए। ऑन डिसोल्यूशन असेट्स जो होती हैं वो ट्रांसफ़र की जाती हैं रियलाइजेशन अकाउंट में, किस अमाउंट पर या वैल्यू पर की जाएंगी वो ट्रांसफ़र? क्या हो जाएगा आंसर? ये सब ट्रांसफ़र की जाती हैं बुक वैल्यू पर, ठीक है। ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट देखिए, provisions for bad and doubtful debts appearing in the books at the time of dissolution of firm is transferred to capital accounts of the partners, debtors account, bad debts account, realisation account. बताइए कहाँ ट्रांसफ़र किए जाएंगे ये सब? ये हमारे ट्रांसफ़र किए जाएंगे रियलाइजेशन अकाउंट में, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी, क्योंकि डिसोल्यूशन ऑफ फर्म की बात की गई है तो रियलाइजेशन अकाउंट वहाँ पे प्रिपेयर किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ए और बी पार्टनर्स हैं और इनका जो रेशियो है वो टू इस टू वन का है, ठीक है। रेशियो टू इस टू वन का है और सी एडमिट हुआ है वन इस टू फोर के, वन बाय फोर्थ है इसका शेयर, जो कॉन्ट्री करेगा तीन हज़ार रुपये अपने as a goodwill. The total value of goodwill आपको निकालनी है फर्म की। बताइए, बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये, आप इजीली बता सकते हैं।
देखिए एक बटे चार लेकर आ रहा है, पार्ट उसका कितना है एक बटे चार, और तीन हजार रुपये गुडविल ला रहा है, तो आप तीन हजार में एक बटे चार कर दीजिए, इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे चार का तो कितना निकल कर आ जाएगा बारह हजार। ऑप्शन बी टोटल बारह हजार की गुडविल है, इसका एक बटे चार है, या फिर आप इसको क्रॉस चेक भी कर सकते हैं, बारह हजार का एक बटे चार निकाल लीजिए तो यहाँ पर आपका कितना निकल कर आ जाएगा, इसको आप काटेंगे तो आपका तीन हजार निकल कर आ जाएगा। ठीक है, आप इसको क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, ए एंड बी पार्टनर्स हैं फर्म में, उनका जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है थ्री टू टू का है। एक्स एडमिट हो रहा है as a partner one third share के लिए। न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो आपको कैलकुलेट करना है। ओके, चलिए आप लोग कैलकुलेट करिए, फिर बाद में मैं आपको कैलकुलेट करके बताती हूँ, पहले आप लोग कैलकुलेट करिए। कितना निकल कर आया आप लोगों का आंसर? देखिए एक्स का जो शेयर है वो कितना है, वन थर्ड है, तो रिमेनिंग शेयर क्या हो गया, माना शेयर टोटल वन है, वन रुपी है, इसमें वन थर्ड वो ले रहा है, तो रिमेनिंग हमारा कितना बचा, टू थर्ड। तो अब देखिए ए का न्यू शेयर कितना हो जाएगा, इनका ये कितना है थ्री, तो ए का निकाल लेते हैं तीन बटे पाँच। अब किस तीन बटे पाँच इसका किसका है, ये दो बटे तीन जो बच्चा है इसी में से ही तो लेंगे वो तीन बटे पाँच, तो दो बटे तीन में से, तो आप इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, दो तिया कितना होता है, तीन दूनी छः, पाँच तिया पंद्रह। ठीक है, ये ए का हो गया। अब बी का निकालिए, बी का ये कितना है दो, दो बटे पाँच, ये दो बटे पाँच किसमें से लेगा, ऑफ टू बाय थ्री, तो अब इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, टू का टू से मल्टीप्लाई किया फोर आ गया, थ्री का थ्री से मल्टीप्लाई किया नाइन आ गया। ठीक है, सॉरी नीचे फाइव आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे कितना हो गया फिफ्टीन, तो ये ए का निकल आया छः बटे पंद्रह और बी का निकल आया यहाँ पे हमारा चार बटे पंद्रह। ठीक है, तो यहाँ पर आप इसका इजीली निकाल सकते हैं। ठीक है, इसका चार बटे पंद्रह है, तो एक्स का यहाँ पे शेयर कितना होगा, एक बटे तीन था, इसको आप काट भी सकते हैं।
तो इसका निकल कर कितना आ जाएगा, ये तीन है तो ये पाँच इसका हो गया और यहाँ पर तीन आ, तीन पंजे पंद्रह, ठीक है। तो यहाँ पर इनका टोटल कितना निकल कर आया देखिए, ए का आपने कितना निकाला था छः बटे पंद्रह, बी का आपने कितना निकाला था चार बटे पंद्रह और इसका कितना आता है वन बाय थर्ड। तो वन बाय थर्ड अगर आप निकालेंगे तो इसको आप ऐसे भी बोल सकते हैं, वन बाय थर्ड की जगह आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं पाँच पंद्रह, क्योंकि इसको आप काटेंगे तो ये भी आपका क्या गया वन बाई थर्ड ही होगा, तो आप पाँच बटे पंद्रह भी लिख सकते हैं, क्योंकि हमें नीचे डिनोमिनेटर जो है वो पंद्रह लेकर आना है, तो आपने ऐसे लिख दिया। तो ये आपका ऊपर क्या निकल आया सिक्स फोर एंड फाइव। अब देखिए सिक्स फोर एंड फाइव कितना है ऑप्शन डी में। क्लियर है? I hope यहाँ पर ये क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया है, आपको इसका सोल्यूशन समझ में आ गया है पूरा। सिक्स फोर फाइव है इसका आंसर, क्योंकि वन बाय थर्ड था याद रखिए, और नीचे डिनोमिनेटर पंद्रह दे रखा है इन दोनों में, तो आपको इसका भी पंद्रह बनाना है। तो आपको तीन का पंद्रह आप कैसे निकालेंगे पाँच से, तो एक को भी आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा पाँच से, तो ये पाँच बटे पंद्रह इसका निकल कर आ गया, तो ऐसे हो जाएगा six four and five. Next question पर आइए। ए और बी पार्टनर्स हैं और ये प्रॉफिट शेयर करते हैं सेवन बाय थ्री से। एक्स एडमिट हो रहा है तीन बाय सात से, और जो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है पार्टनर का आपको वो कैलकुलेट करना है। बताइए, एक्स का शेयर है तीन बटे सात, तो सेम वैसे ही करिए, माना प्रॉफिट एक है, इसमें से तीन बटे सात को आप माइनस करेंगे तो कितना निकल कर आएगा चार बटे सात, यानी कि जो एक्स का जो शेयर है, जो रिमेनिंग शेयर जो है वो सात बटे सा, चार बटे सात है। तो अब ए का निकाल लीजिए, ए का कितना था यहाँ पे सात और तीन, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं सात बटे तीन किसमें से लेंगे चार बटे सात में से, ठीक है। और तो आप यहाँ पे इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, थ्री सेवन जा टेन आएगा। एक मिनट फिर से करते हैं। देखिए इसका कितना निकल कर आया था, एक में से तीन बटे सात आपने माइनस किया था तो आपका चार बटे सात निकल कर आया था, तो अब ये सात बटे दस है ए का, सात बटे दस, सात बटे दस आप किसमें से निकालेंगे यहाँ पर ये चार बटे सात में से, ठीक है। तो आप इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना आ गया आप लोगों का आंसर? अट्ठाईस सत्ताईस आ जाएगा, अट्ठाईस सौ सत्तर। अब बी का निकालिए, बी का आपका कितना हो जाएगा? तीन बटे दस। अगेन कितने में से होगा? चार बटे सात में से लेगा ये भी, इसका इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये कितना आ जाएगा? बारह बटे सत्तर, ठीक है। और इसका कितना दे रखा है एक्स का? तीन बटे सात, तो वही डिनोमिनेटर आपको सत्तर बनाना है इसका, तो इसकी जगह क्या हो जाएगा? तीस बटे सत्तर। तो यहाँ पर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ए का आपका कितना निकल कर आया? अट्ठाईस सत्तर, बी का आपका कितना निकल कर आया? बारह सत्तर, एंड सी या फिर आप एक्स भी बोल सकते हैं, इसका निकल कर आया तीस सत्तर, ठीक है। तो अब आप देखिए अट्ठाईस बारह तीस तीनों को आप काट सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं अट्ठाईस और ये छः से ये कट गया हमारा दो से चौदह बार, ये बारह कट गया हमारा दो से छः बार और ये दो से कट गया पंद्रह बार, तो कितना निकल कर आ गया? चौदह छः और पंद्रह। अब देखिए चौदह छः और पंद्रह ऑप्शन ए में है, ठीक है, क्लियर है ये भी। नेक्स्ट देखिए, पार्टनर्स के करंट अकाउंट है जो ओपन किया गया है जब उसकी कैपिटल, यानी कि आपको ये बताना है जो पार्टनर का करंट अकाउंट है वो ओपन किया जाता है कब, फिक्स्ड कैपिटल हो तब, फ्लैक्चुएटिंग हो या बोथ ए एंड बी या फिर नन ऑफ दीज. क्या होगा आंसर? देखिए आंसर हो जाएगा ए, जब उसकी फिक्स्ड कैपिटल होती है तो पार्टनर का जो करंट अकाउंट है वो ओपन किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, realisation account is personal account, nominal account, real account या none of these. Realisation account क्या है? देखिए रियलाइजेशन अकाउंट में हम क्या करते हैं, जितने भी एक्सपेंडिचर्स होते हैं, लॉस होते हैं, उनका ट्रीटमेंट करते हैं। तो इसका जो नेचर क्या है, किस तरह का है, नॉमिनल अकाउंट का है। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, goodwill is nothing more than the probability that the old customers will resort to the old place, who states this statement. बताइए। डिक्सी ने कहा है, लॉर्ड मैकहंटन ने कहा है, लॉर्ड एल्डन ने कहा है या फिर नन ऑफ दीज। अगेन ये स्टेटमेंट वाला है, डिस्कस नहीं करेंगे, डायरेक्ट आंसर पे आते हैं। लॉर्ड एल्डन ने ये स्टेटमेंट दिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए, गेनिंग रेशियो को हम किस तरह से कैलकुलेट करेंगे? New minus old, old minus new, new minus old या फिर नन ऑफ दीज।
देखिए यहाँ पर आप ऑप्शन ए एंड सी सही है, वो सॉरी एक्शन जो ऑप्शन है ए एंड सी सेम है, तो आप एक ऑप्शन को काट दीजिए। अब आप तीन ऑप्शंस में से बताइए क्या होगा आंसर। देखिए बहुत शॉर्ट में आप इसको समझिए। गेनिंग कब होगा, कोई भी चीज़ आपको गेन कब हो रही है, जब पहले कम मिलती थी अब ज़्यादा मिल रही है, और अब ज़्यादा मिल रही है तो आपको पता है जब हम किसी चीज़ को माइनस करते हैं तो ज़्यादा में से कम वाली घटाते हैं, तो अब न्यू वाले में से हम पुराने वाले को घटाएँगे। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। सिंपल है। नेक्स्ट आइए, द एग्रीमेंट में बी, अब जो एग्रीमेंट है वो किस तरह का होता है, express, implied, both A and B या फिर नन ऑफ दीज। किस तरह के एग्रीमेंट होते हैं हमारे? देखिए यहाँ पर अगर हम एग्रीमेंट्स की बात करें तो एग्रीमेंट्स जो होते हैं वो हमारे एक्सप्रेसिव भी हो सकते हैं, इम्प्लाइड भी हो सकते हैं। ये पार्टनर्स की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग पे बेस्ड होता है, इसमें कोई कंपल्शन नहीं है कि आपका जो है एग्रीमेंट है एक्सप्रेसिव होना चाहिए या फिर इम्प्लाइड होना चाहिए, ठीक है। तो बोथ ए एंड बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए बिजनेस इंक्लूड्स, बिजनेस में क्या चीज़ इंक्लूड होती है, ट्रेड, प्रोफेशन, ऑक्यूपेशन या फिर ऑल ऑफ दीज। क्या हो जाएगा आपका आंसर? देखिए जो बिजनेस होता है इसमें हमारी ये सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं, आपने पढ़ा होगा बिजनेस के अंदर trade and aids to trade, ये दोनों को इंक्लूड किया जाता है। तो ये इस, और आपको पता है business and trade, profession and occupation किसके पार्ट है, ठीक है। तो इजीली यहाँ पर आप आंसर कर सकते हैं ऑल ऑफ दीज, क्योंकि ये बिजनेस के ही अंदर ही इंक्लूड किए जाते हैं सारी एक्टिविटीज, ठीक है, क्योंकि ये सारी बिजनेस एक्टिविटी हैं। नेक्स्ट देखिए, in case of partnership, partnership, partner is an agent, the principal, both A and B या फिर नन ऑफ दीज। बताइए एक पार्टनरशिप के अंदर जो पार्टनर होता है वो एजेंट होता है, प्रिंसिपल होता है, दोनों होते हैं या फिर कोई भी नहीं होता। क्या हो जाएगा answer? C, both A and B. एक एजेंट की तरह भी होता है, प्रिंसिपल की तरह भी होता है, वो दोनों की एक्टिविटी करता है, ठीक है। तो सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, the business of the firm may be carried on by, अब जो बिजनेस होता है फर्म का वो किसके द्वारा किया जाता है, सभी पार्टनर्स के द्वारा, any one of them acting for all या फिर बोथ ए एंड बी या फिर नन ऑफ द अबव। बताइए।
क्या लगता है आपको इसका आंसर? देखिए बात करें तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा C, both A and B, क्योंकि इसमें जो, अ, बिजनेस किया जाता है वो कोई भी पार्टनर कर सकता है या एक पार्टनर सभी के द्वारा किया जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, all the partners of a partnership firm have unlimited liability, are jointly liable for the firm's debt, are severally liable for the firm's obligation या फिर ऑल ऑफ द अबव। देखिए यहाँ पे पार्टनर्स, सभी पार्टनर्स के बारे में बताया गया है, तो आप सबको पता है अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है सबकी, जॉइंटली लायबल होते हैं सभी डेप्ट्स के लिए जो भी फर्म के बनते हैं, और सेवरली लायबल्स होते हैं फर्म्स की ऑब्लिगेशंस के लिए। तो ये, ये जितने भी ऑप्शंस आपको दे रखे हैं सारे सही हैं, तो ऑल ऑफ द अबव यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि, अ, कोई भी पार्टनर, अ, ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ प्रॉफिट्स के लिए है, माइनर को छोड़ के। ठीक है, सारे पार्टनर जो भी लॉस हो रहा है उसको बियर करेंगे, जो भी काम है उन सबको लिए लायबल हैं, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज उनको असाइन की जाएँगी वो उन्हें करना होगा। तो इस तरह की एक्टिविटीज एक पार्टनरशिप के अंदर होती है सारे पार्टनर्स की। ठीक है, partner can transfer his property, proprietary interest. ठीक है, एक, अ, पार्टनर अगर अपना जिस यानी कि जितने शेयर पे उसका अधिकार है उसको वो ट्रांसफर करना चाहता है तो किस तरह से कर सकता है? With the unanimous consent of other partners, under the influence of other partners, independently या फिर नन ऑफ दीज। क्या होगा, किस तरह से वो कर सकता है? देखिए यहाँ पर ए आंसर हो जाएगा। मैंने आपको पहले भी बता रखा है कि कोई भी पार्टनर अपने शेयर को तभी ट्रांसफ़र कर सकता है जब उसे सभी पार्टनर्स की सहमति मिल जाएगी, यानी सभी पार्टनर्स एग्री हो जाएँगे तभी वो अपने शेयर को ट्रांसफ़र कर सकता है। इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखिए, which of the following statements is incorrect. अब इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो हमारा इनकरेक्ट है? Every partner can represent the firm, every partner has unlimited liability, option C है registration of a partnership firm is compulsory and all of the above. बताइए कौन सा स्टेटमेंट आपको इसमें रॉन्ग लगता है?
क्या हो जाएगा answer? Every partner can represent the firm, ये तो बिल्कुल सही है, तो ये तो करेक्ट हो गया, आपको इनकरेक्ट देखना है। फिर है every partner has unlimited liability, ये भी बिल्कुल सही है, अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है। फिर है registration of a partnership firm is compulsory, देखिए ये बिल्कुल भी नहीं है, रजिस्ट्रेशन जो होता है फर्म का कंपलसरी नहीं है, वो उनकी इच्छा पर है, वो चाहे तो रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और वो नहीं चाहते तो वो नहीं करा सकते, ठीक है। तो ऑप्शन इनकरेक्ट जो हमें ढूंढना था वो हो जाएगा C, registration of a partnership firm is compulsory, ये हमारा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, only a notice of this effect is sufficient for dissolution of the partnership if, यानी कि, अ, केवल, अ, नोटिस सफिशिएंट है डिसोल्यूशन के लिए पार्टनरशिप का, कब? जब पार्टनरशिप लिमिटेड पीरियड की है, जब पार्टनरशिप लिमिटेड पीरियड की नहीं है, पार्टनरशिप एट विल है, या फिर नन ऑफ द अबव। बताइए कौन सा आंसर यहाँ पर आपका राइट होगा कि जिसमें हम सिर्फ एक नोटिस देखकर, अ, कह सकते हैं कि हमारे पार्टनरशिप जो है वो, जो उसका डिसोल्यूशन हो गया है। क्या हो जाएगा ये? देखिए इस तरह की चीज़ें सिर्फ हम एट विल पर कर सकते हैं। अगर कोई भी पार्टनरशिप हमने अपने बिल पर इस्टेब्लिश करी है तो उसमें हम एक सिंपल नोटिस देकर भी अपनी पार्टनरशिप को एंड कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, R M and P partners हैं, P dies in a accident, now firm would be dissolved, partnership would be dissolved, both A and B, या फिर नन ऑफ द अबव। क्या होगा आंसर? आर एम जो है और पी पार्टनर थे, अ, जिसमें पी की डेथ हो गई है एक्सीडेंट से, तो इसका मतलब ये है कि अब पी उस फर्म से निकल गया, अब रिमेनिंग कितने बचे? दो, और आपको पता है एक पार्टनरशिप में पार्टनर्स दो हो सकते हैं, तो फर्म तो चलती रहेगी, डिसॉल्व किया हुई है पार्टनरशिप। अब वो दो जो बचे हुए हैं रिमेनिंग, या तो किसी और को एडमिशन दे सकते हैं, ठीक है, एडमिट करा सकते हैं, या फिर वो दो लोग आपस में कॉन्ट्रैक्ट करके फिर उसको कंटिन्यू करेंगे। इसलिए ऑप्शन बी राइट आंसर है, द पार्टनरशिप वुड बी डिसॉल्व्ड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लिमिटेड पार्टनरशिप मीन्स, अब आपको बताना है लिमिटेड पार्टनरशिप का मतलब। Number of partners is limited, liability of some partners is limited, liability of all partners is limited, और limited amount of capital can be raised. बताइए।
लिमिटेड पार्टनरशिप का क्या मतलब होता है? लिमिटेड पार्टनरशिप का मतलब है कि जो पार्टनरशिप है उसके अंदर कुछ पार्टनर्स ऐसे हैं जिनकी लायबिलिटी को लिमिटेड कर दिया गया है, बाकी सबकी रिमेनिंग जो पार्टनर्स हैं अनलिमिटेड रहेगी, ठीक है। बी यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट देखिए, a manager of a firm is given one fourth share in profit, he is क्या है? Partner by operation of law, partner by implied agreement, partner by status and servant of the firm. बताइए क्या हो जाएगा? देखिए आपने इसमें देखा होगा और बाय ऑपरेशन, यानी ऑपरेशन तो सबको करना होता है, इसमें ऐसा नहीं है, और स्टेटस से भी रिलेटेड नहीं है ये कोई पार्टनर, एंड ना ही सर्वेंट, ये कहलाएगा पार्टनर बाय इम्प्लाइड एग्रीमेंट, यानी कि आप किसी भी पार्टनर को थोड़ी ज़्यादा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देते हैं और उसको वहाँ पर प्रॉफिट, अ, अ, जो भी उसका, अ, सब लोग सहमत होते हैं वो उसको प्रॉफिट दिया जाता है। तो इसका मतलब है पार्टनर बाय इम्प्लाइड एग्रीमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, if the partnership deed is silent on a certain point, the rules as contained in section dash to dash of the Indian Partnership Act 1932 apply. बताइए कौन सा सेक्शन अप्लाई होगा? देखिए स्टैटिक क्वेश्चन है, सेक्शन 12 से लेके सेक्शन 17 अप्लाई होगा यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, the partnership in which there is no agreement, यानी ऐसी पार्टनरशिप जिसमें कोई भी एग्रीमेंट नहीं है पार्टनर्स के बीच, तो वहाँ पर, अ, as to its duration is called, उसको हम क्या बोलेंगे? Partnership for a fix period, partnership at will, particular partnership या रे ऑल ऑफ द अबव। बताइए कोई भी एग्रीमेंट नहीं होता तो उसको आप किस तरह की पार्टनरशिप बोलेंगे?
देखिए कोई भी पार्टनरशिप है बिना एग्रीमेंट के बनाई गई है तो हम उसको सिंपली ये बोल सकते हैं कि उन्होंने वो अपनी इच्छा, इच्छा से बनाई है, ठीक है। उसमें कोई भी कंडीशन अभी उन्होंने नहीं लगाई है कि ये इस पर्पज से है या फिर ये वाली जो पार्टनरशिप बनाएँगे इस, इस टाइम पीरियड के लिए, तो वो उनकी एट will पर है, ठीक है। बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, partnership for a fix period automatically comes to an end after, यानी कि अगर फिक्स पीरियड की कोई पार्टनरशिप होती है तो वो ऑटोमेटिकली एंड हो जाती है कब? जब पार्टनर्स एग्रीड होते हैं, expiry of that period, permission of the court granted या फिर ऑल ऑफ द अबव। बताइए। देखिए इसका आंसर बहुत ही सिंपल है, फिक्स पीरियड की भी बात कर रहे हैं, ऑटोमेटिकली एंड की भी बात कर रहे हैं, तो इट मीन्स ऑटोमेटिकली तो तभी एंड होगी ना जब जो फिक्स पीरियड बताया गया है वो उनका टाइम कंप्लीट हो जाता है, तब वो ऑटोमेटिकली एंड हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, B, the expiry of that period. Okay, clear है यहाँ तक आप सबको क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए, particular partnership is a partnership. Particular partnership वो पार्टनरशिप है कैसी, परमानेंट है, इंसिडेंटल, टेम्पररी या फिर एक्सीडेंटल। बताइए पर्टिकुलर पार्टनरशिप हमारी किस तरह की पार्टनरशिप कहलाती है। देखिए पर्टिकुलर पार्टनरशिप जो होती है वो किसी स्पेशल पर्पस के लिए क्रिएट की जाती है, वो स्पेशल पर्पस हो गया तो वो ख़त्म कर दी जाएगी, तो यानी क्या है, टेम्परेरी है, ठीक है। ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट है, the net profit shown by profit and loss account is transferred to profit and loss appropriation account, trading account, balance sheet, income statement. बताइए जो नेट प्रॉफिट आया है प्रॉफिट एंड लॉस के द्वारा कहाँ आप ट्रांसफर करेंगे? ये करेंगे हम profit and loss appropriation account में, क्योंकि आपको पता है पार्टनरशिप के अंदर ये भी प्रिपेयर किया जाता है जिसमें हम करंट एंड फ्लक्चुएटिंग कैपिटल का ट्रीटमेंट करते हैं। वो अलग बात है किसका कैसे कैसे ट्रीटमेंट किया जाता है वो भी हम एक बार डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the balance of the current account of a partner is shown in trading account, balance sheet, income statement या फिर ऑल ऑफ these. बताइए करंट अकाउंट का जो बैलेंस है वो कहाँ शो किया जाएगा?
ये हम शो करेंगे बैलेंस शीट में, क्योंकि देखिए ये तो पहले बनाया जाता है, इनकम स्टेटमेंट भी नहीं होगा ये और नहीं ऑल ऑफ दिस, तो बैलेंस शीट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपको पता है ये कैप करंट अकाउंट के बाद बैलेंस शीट ही प्रिपेयर की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है ए और बी पार्टनर्स हैं और जो प्रॉफिट और जो लॉस है उसको वो शेयर करते हैं टू इस टू वन के रेशियो में। वहाँ पर नी, न्यू पार्टनर आ रहा है सी, वन सिक्स शेयर लेगा वो उनके प्रॉफिट का। अब उनका न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो आपको कैलकुलेट करना है। तो चलिए आप लोग जल्दी से इसको कैलकुलेट करके बताइए क्या होगा इसका आंसर। कैलकुलेट करें हम। देखिए माना उसका प्रॉफिट है एक, ठीक है, वन बाय सिक्स उसका पार्ट दिया जाएगा, तो रिमेनिंग अब कितना बचा, पाँच बटे छः, ठीक है। अब ए का न्यू शेयर कितना है, यहाँ पर पहले इनका शेयर कितना था, टू थर्ड, यानी कि उसका दो था इसका एक था, तो यानी टू थर्ड हो गया। टू थर्ड आप किसमें से लेंगे, पाँच बटे छः में से ही लेंगे क्योंकि रिमेनिंग वही बचा। तो आप, आप इसको करिए, मल्टीप्लाई करिए, टू फाइव जा टेन और थ्री सिक्स जा एटीन, ये तो हो गया आपका ए का। अब बी का यहाँ पे निकाल लीजिए, सेम ऐसे ही बी का होगा। बी का क्या हो जाएगा, एक बटे तीन, कितने में से, पाँच बटे छः में से, तो पाँच एकम पाँच, थ्री सिक्स जा एटीन। तो आप इतना याद रखिए, ए का दस बटे अठारह और बी का पाँच बटे अठारह। इसको रफ कर देती हूँ, यहाँ पर लिखिए ए का कितना था हमारा दस बटे अठारह और बी का कितना था पाँच बटे अठारह, ठीक है, और इसका एक बटे छः है, तो हमें इसमें ही कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो सिक्स के टेबल में एटीन हमारा कितनी टाइम आता है, थ्री टाइम, तो ये एटीन लिख दिया, ऊपर हमने कितना लिख दिया थ्री, यहाँ हमने थ्री लिख दिया। तो अब देखिए यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम है एटीन एटीन एटीन, और ऊपर कितना आया टेन फाइव एंड थ्री आया निकल कर। अब देखिए टेन फाइव थ्री कहाँ पर है, ऑप्शन ए में, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है क्वेश्चन? बहुत ही सिंपल है प्रॉफिट एंड लॉस निकालना, और इसको आप अच्छे से समझ लीजिए क्योंकि profit and loss simple calculation है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में चांसेस हैं काफ़ी कि पूछा जाए। देखिए क्वेश्चन पढ़िए नेक्स्ट। ए और बी पार्टनर्स हैं और इनका जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशो था वो था three to two. New partner आया सी और इसका जो शेयर था वो वन फिफ्थ था, और यहाँ पर जो of his share in favor of C and B surrenders two fifth of his share in the favor of C.
ओके, ठीक है, तो यहाँ पर सी आया था और ए अपने लाभ का एक बटे पाँच देगा, ठीक है, और बी दो बटे पाँच देगा, यानी कि दोनों अलग अलग देंगे, ठीक है, एक बटे पाँच देगा ए और दो बटे पाँच देगा बी। अब यहाँ पे न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालना है, यानी कि अब आपको ये नहीं निकालना, पहले तो एकदम इकट्ठा दे दिया जाता था, लेकिन यहाँ पर दोनों पार्टनर अलग अलग दे रहे हैं अपने प्रॉफिट में से पार्ट, ठीक है, तो अब आपको निकालना है, बताइए क्या होगा। ए दे रहा है एक बटे पाँच, तो पहले ये देखिए ए का निकालते हैं, ए क्या कितना दे रहा है, एक बटे पाँच भाग, और कितने में से देगा, पहले उसका कितना था तीन, तो तीन बटे पाँच में से दे रहा है, तो इसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, तीन एकम तीन पचम पच्चीस, ठीक है, यानी तीन बटे पच्चीस भाग। और अब ऐसे निकाल लीजिए, ए का जो न्यू शेयर है वो तीन बटे कितना आया, ये पुराना उसका तीन बटे पाँच था, तो ये आपने लिखा तीन बटे पाँच, ठीक है। अब तीन बटे पाँच जो है उसमें से माइनस करिए दो बटे पाँच को, दो बटे पाँच आपने माइनस किया। अब यहाँ पर आप इसका एलसीएम निकाल लीजिए, नीचे आ जाएगा पच्चीस, इसको इससे मल्टीप्लाई किया, तीन पंजे पंद्रह तीन, ठीक है, ये आपका कितना निकल कर आया, बारह में से आपने तीन को माइनस किया तो ये आपका डायरेक्ट निकल कर आ जाएगा बारह बटे पंद्रह, बारह बटे सॉरी पाँच, ठीक है। अब आप इसको काटेंगे तो ये बारह बटे पच्चीस आ गया। अब बी की सरेंडर वैल्यू देखिए, ये आप नोट कर लीजिए बारह बटे पाँच। अब बी की सरेंडर वैल्यू देखिए, बी जो सी को हिस्सा दे रहा है वो दे रहा है दो बटे पाँच, कितने में से, इसके पास यहाँ पर कितना है दो, यानी दो बटे पाँच का, ठीक है, दो बटे पाँच दे रहा है, दो बटे पाँच का, तो यानी इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे चार आ गया, और यहाँ पर पाँच से पाँच को मल्टीप्लाई करेंगे पच्चीस आ गया, ठीक है। अब बी का न्यू शेयर कितना हो गया, दो बटे पाँच था, उसमें से चार बटे पाँच पच्चीस इसको दिया जा रहा है, ठीक है। तो अब इसको इससे माइनस कर दीजिए, दस बटे चार, और यहाँ पर कितना आ जाएगा पच्चीस, दस में से चार माइनस करेंगे तो कितना निकल कर आएगा छः बटे पच्चीस, ये हो गया बी की। तो सी का जो बैलेंस निकल कर आया था पहले वो कितना निकल कर आया था तीन बटे पच्चीस, और अब निकल कर आया है चार बटे पच्चीस। तो देखिए इसको ऐसे लिखिए, सी की वैल्यू तीन बटे पच्चीस प्लस चार बटे पच्चीस, तो ये कितना टोटल निकल कर आया? सात बटे पच्चीस। और उनका ए का पहले कितना निकल निकाला था हमने? बारह, ठीक है, क्योंकि बारह बटे पच्चीस, और बी का कितना निकाला था? छः बटे पच्चीस, और इसका कितना निकाला है? सात बटे पच्चीस। तो आंसर कितना आ गया? बारह, छः और सात। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है, क्लियर है। एक बार फिर से क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिएगा, नहीं आएगा तो इस क्वेश्चन को हम फिर से डिस्कस कर लेंगे, लेकिन पहले खुद से ट्राई करिएगा। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। The method of valuation of goodwill is given in the, अब जो गुडविल का जो वैल्यूएशन होता है वो हमारा किसमें दिया होता है कि हमें गुडविल किस तरह से कैलकुलेट करनी है, कौन सा मेथड हम अडॉप्ट करेंगे। एग्रीमेंट में दिया होता है, पार्टनरशिप डीड में, बोथ ए एंड बी, या फिर नन ऑफ द अबव। बताइए क्या हो जाएगा आंसर। देखिए आंसर यहाँ पर हो जाएगा बी, पार्टनरशिप डीड। ये हमारे पार्टनरशिप डीड में दिया होता है कि हम गुडविल को जब कैलकुलेट करेंगे तो कौन सा मेथड अडॉप्ट करेंगे। ठीक है, तो ये थे आज के क्वेश्चंस पार्टनरशिप के। आई होप आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हैं। किसी भी क्वेश्चन में डाउट है नीचे बता दीजिएगा आप कमेंट सेक्शन में। मैं तभी आपको इसलिए डिस्कस नहीं करती क्योंकि एक बार आप फिर से कोशिश करिए। अब मैं एक, एक बार आपने समझा नहीं समझ में आया, मैंने आपको बता दिया, तो आप अपना दिमाग कहाँ से लगाओगे। आप पहले खुद से समझने की कोशिश करिए, दोबारा से देखिए, उसके बाद भी नहीं आता है तो आप मुझे बताइएगा, हम उसको फिर से डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर बताइएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।